इली नो जनम सो मरतु है कचु धीर दिल में दीजिये एक बार मुए पुझकार की मुझे प्यार मैया की दिये मैया अब मैं बच नहीं पाऊंगा मेरे सारे बदन में धैर फैल गया है मैया तारा वती के लगी रोए तास ऐसे ना बोलो के बैता जा दुखिया मैया को आजो किन पे छोड़े जाते हो और धर्म के मल्हा पन कर खेल नहीं आजदार फुखा दे रोए तास बेठा आखे खुलो के बले एक बार अपनी मां से मां क्या कर बोलती थिये मेरे पत से में चुड़न बाओं का दाईया मेने तेरी याया सलगाई मेरे पोथे में मतरा पड़े मुमरना यंदू तो सकीठी आई है मुकर से बोला रोहे तास तेरी तेरी रही महां दारी तेरी आपकों आखे खुलो के बाओं का दाईया मैं बेटा गूपो दर्मा देया जो पगिया में शिक्षारी ही है रोहतास तूटवी हुई सांसों में बोला मां अम्में बच नहीं पाऊंगा मैया मेरे पिता से जाकर मेरी प्रणाम कह देना तो के उसों कती जों कह दी सों मैया मों से कह उपस आखिरी प्रणाम परी हमारी दनीले मेरे मात दर्म को हर पन रखियो भ्या मैया की नोदी में तने रोहत पेटा में ता मैया रोबत रहे गरी पगिया से जगो शुआ ना उड़े गओं मैया करव ठते रहे गही पगिया से लखो बेटा रहे गरी पगिया मैया पचाड खाने लगी उस बगिया में बेटा की लास पे रुदन कर रही है एक यही पेटा था उस माँ का पती से पहले बिछुडन हो गया था रोती रही जिलाती रही बेटा तेरा जब जन्म हुआ था तो तेरे पताने लाखों की संपती लुटाई थी लेकिन रोहतास आज मेरे पास में इतना पैसा नहीं है जो मैं तुम्हारे लिए कफन भी ले आओ बगी जी का माली आया है माली ने कहा है बेहन तुम्हारे बेटा को सरपने डस लिया है तेरे बेटा की माटी खराब हो जाएगी अपने बेटा का जल्दी से जाकर कई ताह संसकार करबा दीजिए भाईयो जब कफन का इंतजाम न हुआ है तो मईया जो साड़ी पहने हुए थी उस साड़ी के दो तुकड़े कर लिए एक तुकड़ा पुत्र के ऊपर डाल लिया कफन बना लिया बेटा की लास कंदा पर रख लई और रोते बही मईया मरगट के लिए चली कैसी किसमत है आरे चेत गरभ में रहो के नीद भरी सोरो काया में मैंने पाल गियो भलबर बेटे ने पाई इछाया में करें को पाई बार बोतugalि आरे मिन सोरो के येधा है आरें को बाकाने पारमनन शहला गुत्ते लिए्र औरो राज पांड चल लियो आजो जा कासी मेरे भूने आरे पड़ी दे जबु कर जाकी तंवीर और पिपे लिज घर जाए पूपपे अरे भव्वीर आरे खात जाये मर घट मेरे दाई औरो गई आशी तक नाई लादरी ओवे महाताई औरो गई आशी तक नाई उमरे के लोने महाताई इस तरह से आज मरिया तारा बती बिलाब करती हुई समसान में पहुच गई आदी रातरी का बता है और समसान में जब रोने की अबाज महाराज हरे संद ने सुनी तो महाराज हरे संद ने अबाज लगाई कौन है जो रातरी के बक्त समसान में रो रहा है अध्या नरेस महाराज हरे संद की पतनी तारा बती और हरे संद ने जैसे अपना नाम सुना तारा बती का नाम सुना तो दोड़ते हुए आई तारा क्या हुआ? समसान में तुम कैसी आई? मेरा पुत्र तो ठीक है और भाईयों कैसी पुत्र का नाम लिया मैया तारा बती ने बही साड़ी का चुकड़ा पुत्र के मौं से अटा दिया आज महराज ने जैसे अपने बेटा की लास देखी तो लठी यहां सिर्फ छूट गई जमील पर घिर पड़ी तारा क्या हुआ? मेरा बेटा रोईतास भी चला गया रोईतास को क्या हुआ? तारा बती बोली महराज सोई कुमर के मुकसे मैयाने घट दीनों अपनों हताई और वारे संद पहाला रादने तारने मिरे कसठाई महराज बिगरियो हम तोनों को भाग अब पूला ले नपों को ओको मरा खून दसे गओ पहर ही आग अब आगो तुए नमे तुए नमे तुए नमे तुए नमे तुए नमे महराज हरे संद बेटा की लास पे रुदन करने लगी यह कैसा धर्म है यह कैसा पुन्न है पुन्न में पाप हो गया मेरा बेटा भी छला गया राजा रानी दौनों पुत्र की लास पे रुदन करते रहे उसके बाद में हरिशंद बोले तारावती अब जी कर क्या करेंगा इस समसान में बहुत सारी चिताएं जल रही है में पेर पकड लूँगा तुम पुत्र का सर पकड लो पुत्र को चिता में जला दी जिये उपर से हम भी अपनी जीवल लीला समात कर लेते हैं अम्बीन चिता में कूद कर अपनी आत्मत्या कर लें बहिया तारावती ने बेटा का सर पकड लिया महराज हरिशंद ने बेटा के पेर पकड ली जैसी लेके चले वैसी महराज हरिशंद के मस्तिस्थ में जटका लगा कि तेरा धर्म चला जाएगा महराज हरे संद के लगे तारवती ठेर जाए किया हुबा महराज हरे संद के लगे तारवती कि जिस धर्म के पीछे राज गया और हम बिग गए तीनो प्रादी है तारवती इस धर्म के पीछे मेरा राज चला गया एस धर्म के पीछे राज गया आहां बिग गए तीनो प्रादी है इस धर्म के पीछे बेता गी आज चली गई जिदगामी है इस धर्म के पीछे मेरा बेटा गी चला गया इस धर्म के पीछे पुत्र मरा गर मरता है तो मर जाने दो तारा अभी धर्म मचाए ओ प्यारी तारा अभी धर्म मचाए ओ प्यारी मुझे धर्म के आने निभाने दो पुत्र को दपनाने के लिए आई हो लेकिन तुमारे पास में तका है तारा बती बोली महराज कैसी बाते कर रहे हो अगर मेरे पास में गर तका होता तुम्हे अपने पुत्र के लिए कफ़न घरी भलाती हरे चंद के लगे तारा बती मेरे मालिक का आदेश है तुमारे पास जब तक तका नहीं होगा तब तक मैं तुमारे बेटा को दपना नहीं सेका तारा बती बोली महराज कैसी बाते कर रहे हो ये बेटा मेरा है तुमारा नहीं है हरे चंद बोले ये बेटा मेरा था लेकिन अब नहीं है बो दिने आद करो तारा मैंने तुम से कहा लेकिन तुम पंड़ता नी बनी गई तारा के बिरता लाश धरे मर घट में रोई रही तारा नारी कुमरन मेरो नाय तुनारी हमा अरे सिंद बोले तारा नारी अरे काशी में जाए पिके छोटे सबनाते करेनों करी सब भरे हम रहते और एक ट्रका पे धर्म निगावें निकन करती कि चार कुमरन मेरो नाय तुनारी हरे सिंद के लगे तारा अरे मुरदा तबे आजरे तकापे उठरी कोई है कुर्दा तबिहां जरे तकापे उठरी कोई करू कालू कोई घाटन मेरे तकापे उठरी कोई महराज हरे संद ने ताराबती से कहां कि पहले हमें कर का टका चाहिए ताराबती बोली महराज मेरे पास में केबल ये साड़ी का टुकड़ा बचा है हरे संद के लगे तारा धरम बचाने के लिए ये साड़ी का टुकड़ा बचने दो साड़ी का टुकड़ा भी छिल लिया महराज हरे संद ने रात में मईया चली बिचार खने लगी रात में मैं कहां जाओँ केसों के साये से अपना चेहरा ढग लिया था मईया चेहरा दिखाने के लाइक नहीं थी काशी से बाहर एक मठी थी उस मठी में मईया गुसी गई रोती रही बेटा के बियोग में बेहोस हो गई और मात आओ दुख में पहले तो नीद आती नहीं है और दुख में गर नीद आ जाती है तो पर सरीर का भान नहीं रहता है कि ये सरीर कहां बढ़ा आरे दुख की मारी मात सती के मठ मेरे गुशिया आई जया सुख की आई गई चीदत सोई गई बिपता की ने मारी मैया बेओसी की हादत में सोई गई गई रोहतास के सरीर से थोड़ा मास ने का लिया मैया के चैरा से खूल लगा दिया और मैया के पास में मास रख दिया आरे के खोजो प्रह्मा नेरे लेखो चैना को करो उपाई काए कोई में तबाया देखो आरे के लोड़ा देखो पर्ले बेखो हर्मा नाहाई बेखो गई मैया आरे, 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 मौना मेरे भाई अरुकर मने खनाय में देखरो चैना को चतुराई मेरे भाईया इधर मैया तारा सो रही थी बच्छलिया बिस्वा मित्र ने अबाद लगाई कासी की गलियों में कासी बासियो एक डाइन आई है जो मठी के अंदर है नमालम कितने बच्चे खा चुकी सबी चलके उस डाइन का कतल कर दे ओकासी नगरिया में जब अबाद लगाई तो लंबी भीड जुड़े आई कुछ लोगों ने का एक काम करो जो कालू के यहां पर हरिया नाम का जल्लाद है जो मरगट में रहता है उसी जल्लाद के हादों से इस डाइन का बद कर बाओ कालू ने हरिया से कहा हरिया तुम एक डाइन का कतल करना है और महराज हरेशंद ने जो सुना तो पैरों के दले धर्दी के सकली मैंने आज तक किसी चीठी का बद नहीं कहीं सारा सरीर कपने लगा लेकिन सोचने लगे गर मना करता हूँ तो मेरा धर्म चला जाएगा लड़ घडाते हुए हाथ में कटारी ले ली महराज हरेशंद को जब ले जाया गया तो मठी के अंदर देखा वई मईया तारावती हरेशंद के लगे तारावती तुम? हाँ स्वामी अरेशंद बच्चों को खाने लगी मईया रोने लगी महराज मैंने किसी के बच्चे को नहीं खाया मैंने तो दायन बनके अपने बच्चे को खाया है मैंने किसी को नहीं खाया मैं निर्दोस उन मैंने किसी बच्चे का बद नहीं किया हरेशंद बोले तारावती माप कर देना दर्म का पालन करना मेरा करतब यह नेत्र बंद करके महराज हरिसंद ने जैसी तलमार मारनी चाही बैसे भगबान चत्र भुजी रूप धालड करके प्रकट हो गए कलाई पकली ठेर जाओ महराज तुम धन्मे हो तुम्हारे जैसा धरंबीर तुम्हारे जैसा धानबीर कोई नहीं हो सकता बिश्वा मित्र भी आ गए महराज में तुम्हारी परिच्चा ले रहा था हरिसंद तुम्हारे जैसा संतिबादी कोई नहीं है हरिसंद भरतान मात्म महराज हरिस्चंद के आंखों से आंसों की पनारे बेह रहे थे रो रहे थे महराज हरिस्चंद बोले मुझे कुछ नहीं चाहिए महतमारी मेरी बदनी से पूछ लो तारा बती से कहा बेटी तू कुछ मांग ले तारा बती बोली बाबा मेरा बेटा अपने डस लिया मेरे बेटा कुछ जी बंदान दे दो बैस्वा मित्र बोले तुम्हारा बेटा कई नहीं गई अवाज लगाओ रोहतास को अवाज लगाई है तो रोहतास दोड़ता हुआ chats आप मैया के गोधी में मेंड गई बेट स्वामित्र बोले बेटी फिर भी मांगले कुछ तारा बती बोली महराज मुझे कुछ नहीं चाहिए देना चाहते हो तो केबल एक चीज दे दीजिए कि स्वामी इतनों दीजिए जामे मेरा पुटम समाराई मैं भी भूगी ना रहूँ कोई संद भी भूखों ने जाए तारा बती बोली महराज में जब जब धरी की जनम जाजग में आऊं मुझे यी पेदा मिले मती यी पाऊं महराज जड़ के उपस यही हमें मरना और उंपत के चरणत में बाबा दी रहे हमेशा भ्याज भैया धन्ने धन्ने धर्म धर्म की महमान आ रहे है अंको धन्ने धन्ने धर्म धर्म की महमान आ रहे है भीघंगा तोराग एंडेत करफ दो तो दोडिभा, कृनोंcom उबलों करें जना, हमाइपनीरी झाएभा, हमाइपनीरि अब को धन्ये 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 धर्म की लीला आप्यारे तारबती पोली महराज हमें केबल यही बर्दान दे दिजिए यभी हमारा इस प्रतवी पर जनम हो तो मुझे यही नेरे पत्वी मिले यही मेरा बेटा मिले और बेस्वा मित्र से एक雪बा दोर कई महराज तुमने मेरे इतनी कटिन परिक्षा ले ऐसी परिक्षा लेने तुम कल्यूग में किसी राजां के घर मत जाना और कलिव में गर ऐसी परिच्छा लेने के लिए गए तो कोई मारे मारे के मारे मारे के तुम्हारी खुबड़िया लाल लगती है इस तरह ऐसे भगवान बरदान देने के बात में अंतर ध्यान होते हैं महराज हरे शल्द को बही अउध्या का राज मिला है बोल गोबिंद भगवान की